Hello everyone, welcome to IAS DARBAR. Indian Express के न्यूज़पेपर डिस्कशन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज र्ट्वेंटी फ़िफ्थ October है और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ को देखने वाले हैं। कल संडे था तो कल एडिटोरियल नहीं आता है एंड आज एडिटोरियल डिस्कशन के साथ साथ हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को देखने वाले हैं। बैकग्राउंडर को भी आज डालने की कोशिश की गई है। तो इस तरीके से धीरे धीरे जो हमारा पुराना पैटर्न था जो आप लोग बहुत पसंद करते थे, उसी पर हम वापस आ जाएँगे पूरी तरीके से। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। सबसे पहले फर्स्ट न्यूज़ जो फ्रंट पेज पर ही था आपके, Afghanistan climate change in PM's agenda for G twenty and COP twenty six meet. तो कॉप ट्वेंटी सिक्स मीटिंग के बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं। आपको मैंने बताया था कि नवंबर के फर्स्ट वीक में ये ऑर्गेनाइज होने वाला है। इसके अलावा जी ट्वेंटी की मीटिंग भी स्टार्ट होने वाली है इटली में। ओके, थर्टी अक्टूबर से ये स्टार्ट हो जाएगा जो जी ट्वेंटी का समिट। जी ट्वेंटी यानी कि इसमें इसको आप ग्रुप ट्वेंटी के नाम से भी जान सकते हैं। इसमें बीस देशों का एक समूह है। तो ये लोग जब मिलेंगे, मीटिंग करेंगे, तो उसमें प्रधानमंत्री जी का जो मेन एजेंडा होने वाला है वो अफ़गानिस्तान इशू, यानी अफ़गानिस्तान में जो हाल ही में तालिबान के द्वारा गवर्नमेंट बनाया गया है वो इशू, उसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है नेबरिंग कंट्रीज़ के ऊपर, इंडिया के ऊपर, अराउंड द वर्ल्ड। तो पहला वो इशू होगा और दूसरा क्लाइमेट चेंज का जो इम्पोर्टेंट इशू है उसको भी वहाँ पर वो डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा जो कॉप ट्वेंटी सिक्स की मीटिंग होने वाले, इसके बारे में मैंने आपको लास्ट डिस्कशन में डिटेल में बताया था कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ जो ट्वेंटी सिक्स्थ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ है U N F triple C, ठीक है, United Nations Framework Convention on Climate Change, उनके अंतर्गत ये मीटिंग होती है और इसमें भी क्लाइमेट चेंज को ये सबसे प्रायोरिटी पर रखने वाले हैं। ओके, तो आइए अब जी ट्वेंटी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। जी ट्वेंटी जो है वो एक इनफॉर्मल ग्रुप है जिसमें कि नाइनटीन कंट्रीज़ के साथ साथ यूरोपियन यूनियन शामिल है। तो ईयू में खुद कई सारे देश हैं, तो ईयू पूरा एक ऑर्गेनाइजेशन वो हो गया एंड प्लस नाइनटीन कंट्री ये मिलकर के जी ट्वेंटी को बनाते हैं and with the representative of IMF and World Bank. इसमें वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के भी रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। जी ट्वेंटी को वर्ल्ड का लार्जेस्ट एडवांस इमर्जिंग इकोनॉमीज का एक ग्रुप माना जाता है, क्योंकि इसमें जो कंट्रीज़ हैं वो वर्ल्ड के rich, largest in terms of economy, population, ये सभी मामले में जो इवन आप देखिए कि चाइना, इंडिया, वो सब जी ट्वेंटी में शामिल हैं। तो two third of the world's population and eighty five percent of global gross domestic products यानी GDP and eighty percent of global investment, साथ में seventy five percent of global trade, ये जी ट्वेंटी का हिस्सा है। तो आप जब आंसर राइटिंग करेंगे वहाँ पर ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। जी ट्वेंटी पर अगर मेंस में क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है तो आपको दिमाग में रखना है कि ये ग्रुप इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये ओवरऑल वर्ल्ड को आप देखिए डोमिनेट कर रहा है in terms of economy, in terms of population, जीडीपी है ना, इसके अलावा इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से भी और ट्रेड के पर्सपेक्टिव से भी। तो अगर ये जो जी ट्वेंटी देश हैं, अगर इनमें आपस में एकजुटता आ जाएगी, जैसे क्लाइमेट चेंज का इशू पर ये डिस्कस कर रहे हैं या अफगानिस्तान के इशू पर डिस्कस कर रहे हैं, तो इन सारे इश्यूज़ में जो भी यहाँ पे सॉल्यूशन निकल करके आता है तो उसको इम्प्लीमेंट करना काफ़ी हद तक आसान हो सकता है। Because यहाँ पे हमने क्या देखा कि मोस्ट जो पॉपुलेटेड कंट्री हैं या रिच कंट्री है वो इसमें शामिल हैं। तो जी ट्वेंटी देशों को भी आपको याद रखना चाहिए। आपको एक बार मैंने बहुत पहले भी बताया था कि जब भी ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो जिसमें कि ज़्यादा देश मौजूद हैं, तो आ, कुछ में किसी में आठ देश हैं, किसी में दस हैं, किसी में बीस हैं, तो अप टू ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक आपको याद कर लेना चाहिए। हालांकि सौ, डेढ़ सौ या नाइन्टी फाइव, नाइन्टी सेवन ऐसे हैं तो उसको याद करने की आवश्यकता नहीं है। मेजर मेजर देशों का नाम उसमें याद रख लीजिए, बट जी ट्वेंटी को हम याद रख सकते हैं। तो यहाँ पे अल्फ़ाबेटिकली भी आप इसको याद कर सकते हैं। ए से अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, बी से ब्राज़ील, सी से Canada, China, France, then Germany, I से इंडोनेशिया, इंडिया, इटली, ठीक है, then Japan, Republic of Korea, Mexico. तो बहुत ही ईजी है इसको याद करना। रशिया ध्यान से एक बार पढ़ेंगे तो आपको ये ऐसे भी याद हो जाएगा कि यूके, यूएस, रशिया ये तीनों ही इसमें शामिल हैं। चाइना, जापान, इंडिया ये भी इसमें शामिल है। तो इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हैं। और ईयू तो मैंने आपको बताया ही, ठीक है। तो अभी इसका कोई परमानेंट हेडक्वार्टर नहीं है, ऐसा आप नहीं कह सकते कि जी ट्वेंटी का हेडक्वार्टर यहाँ पे कोई परमानेंट नहीं, वो चेंज होता है, ठीक है। तो जी ट्वेंटी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको दिमाग में रखना है। अभी जो मीटिंग होने वाली है वो इटली के द्वारा होस्ट किया जाएगा और इसमें अभी जो भी नए बदलाव आए हैं after Covid, global economic recovery किस तरीके से है या कैसे हो रही है, इन सभी बातों पर चर्चा होने वाली है। Italy holds the presidency of G twenty and the G twenty summit scheduled to be held in Italy in October 2021। अभी लास्ट में थर्टीएथ अक्टूबर से इसको स्टार्ट हो रहा है ये पूरा मीटिंग। एंड इस जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास 2023 में आ सकती है, ये एक्सपेक्टेड है और इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा जी ट्वेंटी आपके लिए, because एक तो इसमें ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है, दूसरा इंडिया अगर प्रेसिडेंसी लेता है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा फिर। तो ये सारी बातें आपको अपने दिमाग में रखनी है। कुछ हमने एक्स्ट्रा पॉइंट को यहाँ पे जानने की कोशिश की है, न्यूज़ भी आपको मालूम चल गया। भाई आगे बढ़ते हैं, time to seed a transition, ये बहुत अच्छा आर्टिकल है। अशोक गुलाटी जी एंड संजना रॉय जी का ये आर्टिकल है। तो अशोक गुलाटी जी का जो आर्टिकल आता है वो ज़्यादातर एग्रीकल्चर के ऊपर आता है, ठीक है। If you know या आपको याद हो, हमने कई सारे आर्टिकल को डिस्कस किया है। तो ये भी जीएस पेपर थ्री में आएगा और ये वाला भी आर्टिकल आपके एग्रीकल्चर पर ही इन्होंने लिखा है, ठीक है। तो इसमें क्या लिखते हैं, यहाँ पे जो पूरा मुद्दा उठाया गया है ये लैंड होल्डिंग्स को लेकर के उठाया गया है कि जो ज़मीन के टुकड़े हैं वो कितने टुकड़े भारत में हैं, किस राज्य में कैसा हिसाब है, किस राज्य का प्रोडक्शन ज़्यादा है, किस राज्य में प्रोडक्शन अच्छा होने के पीछे का क्या कारण है, है ना, कहीं पर जो प्रोडक्शन अच्छा नहीं हो रहा है उसका क्या कारण है, उसको लेते हुए दूसरा इन्होंने एक और फैक्ट बहुत अच्छा डिस्कस किया है कि पंजाब का जो रीज़न है वहाँ पे एग्रीकल्चर का पैटर्न कैसा होना चाहिए। अगर वहाँ पे आप एग्रीकल्चर में पैडी से मेज़ पर शिफ्ट होते हैं तो कैसे शिफ्ट हुआ जा सकता है और क्या वो ज़रूरी है या नहीं है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इस पर हम बात करते हैं। लेकिन आर्टिकल पे जाने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंडर देखेंगे। एनएसओ की चूँकि एक रिपोर्ट आई है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल जानते हैं। देखिए एनएसओ जो है वो क्या है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंडर में काम करता था 2019 तक। इसका यानी कि नाम क्या था, एनएसएसओ। ध्यान दीजिएगा, एनएसएसओ काम करती थी मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत 2019 तक। 2019 में में इंडियन गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर पास किया और सीएसओ, ध्यान दीजिएगा, सीएसओ और एनएसएसओ को मर्ज कर दिया गया, ठीक है। और इसको क्या बनाया गया, इसको मर्ज करके बनाया गया एनएसओ। ध्यान दीजिएगा, इसको मर्ज करके एनएसओ बना दिया गया, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, ठीक है। तो अभी इसको हेड कौन करे, ministry of statistics and programme implementation, MoSPI। तो ये बेसिक है, ज़रूर याद रखिएगा। एनएसओ की कई सारी रिपोर्ट्स आती है तो हमें ये बात पता होनी चाहिए। अब आइए इसमें आर्टिकल पर चलते हैं, क्या रिपोर्ट आई है अभी हाल ही में और जिसके ऊपर उन्होंने पूरा आर्टिकल लिखा है। लेटेस्ट सिचुएशन असेसमेंट सर्वे, अब आप आंसर राइटिंग करेंगे तो वहाँ पर इसको नोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं कि लेटेस्ट सिचुएशन असेसमेंट सर्वे जो कि एग्रीकल्चर हाउस होल्ड्स के ऊपर निकला है, इसको कंडक्ट किया है एनएसओ ने। प्रीलिम्स में आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि जो ये सर्वे आता है situation assessment survey agriculture households का, वो कौन कंडक्ट करती है, एनएसओ करती है, दिमाग में रखना है। इसमें क्या बताया, इसमें इन्होंने हर राज्य के बारे में अलग-अलग प्रेडिक्शंस दिए हैं। इन्होंने बताया कि हाईएस्ट इनकम वाले जो राज्य हैं वो received by farming households in Meghalaya, ठीक है, पंजाब, हरियाणा, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर। वहीं जो लोएस्ट लेवल वाले देश हैं उसमें बंगाल, ओडिशा, झारखंड ये आते हैं। But this is not a fair comparison as holding size.
Vary widely across state. देखिए ये तो आपने इनकम के बेसिस पे कंपैरिजन कर लिया, हाईएस्ट इनकम लोएस्ट इनकम, लेकिन जो फेयर कंपैरिजन है वो ये नहीं है, बिकॉज जो होल्डिंग साइज है वो अलग-अलग है through the state. Holding size मतलब जो ज़मीन है वो उसका क्या पूरा क्षेत्र कितना है, कितने बड़े-बड़े टुकड़ों में वो ज़मीन है अलग-अलग राज्यों में, तो होल्डिंग साइज वेरी करती है। Punjab ranking on per hectare income falls from second to eleventh and Haryana goes down third to fifteen. Per hectare जो इनकम होता है, मतलब पर हेक्टेयर आपने कितना कमाया, उसमें पंजाब की रैंकिंग कम हुई, हालांकि वो हाईएस्ट इनकम में है अभी भी, बट स्टिल अगर आप बहुत ही माइन्यूटली चेक करते हैं तो वहाँ पर पंजाब की रैंकिंग गिर करके दूसरे स्थान से ग्यारहवें पर आ गई है और हरियाणा में तीसरे से पंद्रहवें पर आ गई है। ठीक है, the state that would do well on this score are Jammu and Kashmir, Kerala, Meghalaya, Arunachal Pradesh. जो पर हेक्टेयर अच्छा पैसा कमा पाए हैं, अच्छा इनकम ग्रोथ कर पाए हैं, उन देश, उन राज्यों में जम्मू कश्मीर, केरला, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश जैसे राज्य आते हैं, जहां पर कि जो इनकम हुआ है वो फ्रूट्स, वेजिटेबल, स्पाइसेस और लाइव स्टॉक से हुआ है। ध्यान दीजिएगा, ये अब किस चीज़ पर चले गए, ये जो, अ, फसल वहाँ पर उगाई गई है ये उस पर चले गए, ठीक है ना, किस चीज़ का कल्टीवेशन हुआ है ये उस पर चले गए कि जो पर हेक्टेयर इनकम है, इनकम वेरी किया है बिकॉज ऑफ द प्रोडक्ट। तो the, these are the high value in nature, vegetable, fruit, spices, इनका अपने आप में ही बहुत अच्छा वैल्यू होता है, इसकी वजह से जो इनकम है, डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ी और इनका ज़्यादा फ़ायदा हुआ। There is lesson here for Punjab and Haryana farmer. जो ऐसे किसान हैं जो पंजाब हरियाणा से बिलोंग करते हैं उनके लिए एक लेसन है कि उनको भी अपने यहाँ पर जो फसल है उसको बदलने की आवश्यकता है। Average land holding data is collected by both S A S and agriculture census. दोनों जगह पर एग्री जो लैंड होल्डिंग है उसका निकाला गया, आंकड़ा निकाला गया, तो उसमें भी, अ, अलग-अलग चीज़ें सामने आई। And the average operated area per holding for Punjab is 1.44 hectare. तो ये, अ, साइंटिफिक है, इतना डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है। जो ये कह रहे हैं ओवरऑल वो समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि कितने राज्य हैं, किसका क्या इनकम हुआ है, कौन आगे गया है, कौन पीछे गया है। पंजाब के बारे में बात करते हैं, would go further down to twenty first to twenty eight. ये जो 28 राज्यों में ये 21वें स्थान पर नीचे जाकर के पंजाब पहुंच गया है। वहीं बिहार में will do much better than Punjab on the this criteria, it will rank fifth. तो यहाँ पे जो रैंकिंग निकाली गई है एग्रीकल्चर सेंसस के हिसाब से, उसमें कह रहे हैं कि बिहार जहाँ पे की लैंड होल्डिंग्स तो बहुत, अ, कम है, छोटी है, लेकिन वहाँ पे इनकम ज़्यादा अच्छा हुआ एज़ कंपेयर टू पंजाब, जहाँ जितना कि वहाँ पर हो सकता था। कंपैरिजन कर रहे हैं ये। अब बोल रहे हैं कि पंजाब और हरियाणा में, अ, जो इनकम है उसको कैसे बढ़ाया जा सकता है और कैसे सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को वहाँ पर मेंटेन किया जा सकता है।
ध्यान दीजिएगा, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं। सस्टेनेबल एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज है। जब भी आप क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, जब भी आप एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की बात करते हैं, वहाँ पर सस्टेनेबल वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को हम कैसे आगे कंटिन्यू कर सकते हैं? पंजाब जैसे जो राज्य हैं वहाँ पर क्या देखा जा रहा है, राइस कल्टीवेशन की वजह से वाटर टेबल डिप्लीट हो रहा है, नीचे जा रहा है। राइस कल्टीवेशन की वजह से मीथेन का एमिशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, अदर ग्रीन हाउस गैसेस हैं वो भी काफ़ी मात्रा में रिलीज़ हो रहे हैं और इससे एनवायरमेंटल डैमेज बहुत हो गया है। आप समझ रहे हैं, स्टबल बर्निंग की वजह से जो ये पोल्यूशन है, एयर पोल्यूशन है, वो ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इससे पहले जो पुराने चीफ मिनिस्टर, आपके अभी पहले चीफ मिनिस्टर थे वहाँ पर अमरिंदर सिंह साहब, उन्होंने ये अप्रोच किया था सेंटर को कि आप कुछ ऐसा कीजिए कि आप एक फंड क्रिएट कीजिए स्टेट और सेंटर मिल करके 25,000 करोड़ का। इससे, इस फंड से जो किसान हैं, पंजाब के जो किसान हैं, उनको पैडी से मेज़ पर शिफ्ट करने में मदद मिलेगी। ध्यान दीजिएगा, पंजाब में देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको बिल्कुल हल्के में नहीं लेना है कि पंजाब में राइस कल्टीवेशन की वजह से क्या-क्या परेशानियां आ रही हैं, वाटर टेबल डिप्लीट हो रहा है, मीथेन का एमिशन बढ़ रहा है, अदर ग्रीन हाउसेस का एमिशन बढ़ रहा है, स्टबल बर्निंग की वजह से एयर पोल्यूशन हो रहा है और सिर्फ पंजाब नहीं बल्कि इसके आसपास के क्षेत्रों में भी इससे दिक्कत आ रही है। तो इसके लिए वहाँ पर एक पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का फंड बनाया जाए ताकि पैडी से मेज़ पर शिफ्ट हुआ जा सके। तो क्या ऐसा हो पाया? देखिए जो प्लान था, प्लान के हिसाब से क्या चीज़ें होनी थी। One, the fund should be under a five year plan. जो फंड बनेगा वो पाँच साल का एक प्लान बनाया जाएगा जिसमें कि लोगों को पैडी का जो एरिया है, पैडी के एरिया में आप कुछ एरिया में मेज़ का प्रोडक्शन करते जाएं, उसको लगाते जाएं। And two, the corpus should be have equal contribution from the centre state. Centre state का इक्वल पार्टिसिपेशन हो ताकि किसी पर भी कोई बर्डन ना आए। तीसरा, Punjab wants that the farmer be given MSP for maize. जो मेज़ है, मक्का है, अगर आप उसके लिए एमएसपी देने लग जाएं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस देने लग जाएं मे, तो उससे क्या होगा कि वहाँ के किसान मोटिवेट हो जाएंगे मेज़ के प्रोडक्शन करने के लिए, right. And the maize corporation of Punjab should be created. तो अभी पैडी वहाँ पर क्यों इतना उगाया जाता है? आपको याद होगा कि जब ग्रीन रिवोल्यूशन आया था तो वहाँ पर पंजाब वाले क्षेत्रों में बहुत अच्छा काम किया गया था, गेहूं पर बहुत फोकस किया गया था। फिर इस तरीके से वहाँ पे पैडी का भी प्रोडक्शन होने लग गया था, उगाने लग गए थे। अब उसी तरीके से अगर आप मेज़ को वहाँ पर फोकस करें, क्योंकि वहाँ पे जो प्रॉब्लम्स आ रही है उसको काउंटर करने के लिए मेज़ एक ऐसा फसल है जो उसको ओवर पावर कर सकता है, तो उसके लिए एक ऐसा पूरा प्रोग्राम बनना चाहिए जहाँ पर किसानों को फ़ायदा मिले, किसानों का नुकसान ना हो, तभी तो वो फसल उगाएंगे, वरना तो वो क्यों उगाएंगे। चौथा, the agency should enter into contracts with ethanol companies.
इथेनॉल मेकिंग में मेज़ का काम आता है, ध्यान दीजिएगा, मेज़ का इस्तेमाल इथेनॉल मेकिंग में होता है। तो अगर इथेनॉल बनाने वाली कंपनियों से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जाएगा तो मेज़ को उगाने पर जो किसान हैं वो काफ़ी सिक्योर रहेंगे कि हाँ उनका जो ये है मेज़ है वो चला जाएगा इंडस्ट्रीज तक इथेनॉल वगैरह बनने के लिए। जैसे कि गन्ना है तो गन्ना का इस्तेमाल होता है शुगर बनने में, तो उसी तरीके से मेज़ का यूज़ कर सकते हैं। Fifth, maize productivity must be as competitive that of the paddy in Punjab. जिस तरीके से पैडी धान का वहाँ पर कंपटीशन है, धान के ऊपर एमएसपी दिया जा रहा है, उस उस पर काफ़ी फ़ायदे हैं, मुनाफे हैं, उसी तरीके से आपको मेज़ को प्रोडक्टिव बनाना पड़ेगा। जाहिर सी बात तभी लोग इस पर स्विच करेंगे, ठीक है। And the government of India policies for twenty percent blending of ethanol in petrol should come in handy for this purpose. तो जो गवर्नमेंट का प्लान है इथेनॉल ब्लेंडिंग का, वो भी इससे काफ़ी हद तक पूरा हो सकता है। एंड पंजाब जो है अपने वाटर टेबल के डिप्लीटिंग और पोल्यूशन का जो भी प्रॉब्लम है उसको भी ये ख़त्म कर सकता है, अरेस्ट कर सकता है, ठीक है ना। And Punjab will save much of the power subsidy to agriculture which was budgeted eight thousand crore approx. तो अगर आप वहाँ पे जो फसल है उसको बदलते हैं, पैडी के इरिगेशन में वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पावर का इस्तेमाल होता है, उसके लिए पावर की सब्सिडी दी जाती है पंजाब में। आप देखिए, अगर आप ध्यान से समझेंगे ना तो आपको लगेगा कि it's all about the management. अब देखिए, आप किसानों को पावर सब्सिडी भी दे रहे हैं, अलग से एमएसपी भी दे रहे हैं कि भाई चलो आपका अगर फसल नहीं बिकता है, धान नहीं बिकता है तो हम खरीद लेंगे, ऐसा बोलती है स्टेट गवर्नमेंट। तो ये सारे फ़ायदे जो आप दे रहे हैं वहाँ पर किसानों को, उससे उनका तो जाहिर तौर पर मुनाफा हो रहा है। इसलिए आप देखिए पंजाब के किसान गरीब नहीं होते, लेकिन उससे उनका उनका वन हैंड फ़ायदा हो रहा है, बट उससे बाकी और बहुत नुकसान हो जा रहा है। सरकार का नुकसान हो रहा है क्योंकि उनको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ रहा है, उनसे जो वहाँ के रह रहे हैं लोग उनका नुकसान हो रहा है बिकॉज वहाँ पर मीथेन की दिक्कत हो रही है, पूरा पॉइजनस हो रहा है वहाँ का वाटर, वाटर लेवल डिप्लीट हो रहा है। तो बाकी आप देखिए नाइन्टी परसेंट लोगों का वहाँ पर नुकसान हो रहा है। अगर इसी को एक मैनेजमेंट करते हुए शिफ्ट कर दिया जाएगा तो आपको पावर सब्सिडी का पैसा भी नहीं देना पड़ेगा, एमएसपी भी आपको वहाँ पर कम देना होगा, वहीं मेज़ से आप इथेनॉल प्रोडक्शन कर सकते हैं और ये सब काम करने से आपका जो अदर एनवायरमेंटल कॉज हैं वो नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन इसको ये आर्टिकल लिखने का एक तरीका ये भी होता है कि ये जो आइडियाज़ हैं ये गवर्नमेंट तक पहुंचाया जा सके। ऐसा नहीं कि आर्टिकल इसलिए लिखा जा रहा है कि सिर्फ इसको यूपीएससी वाले पढ़ें, इसलिए भी लिखा जाता है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो इसको पढ़ें और उनको एक आइडिया मिले कि हाँ ये एक अच्छा ऑप्शन है जिसको कि जल्द से जल्द हमें अडॉप्ट करना चाहिए। तो इस पूरे आर्टिकल में अशोक गुलाटी जी का जो मेन फोकस रहा है वो इस पर रहा है कि कैसे स्टेट सेंटर के कंट्रीब्यूशन से पंजाब हरियाणा जैसे राज्यों में इनकम को बढ़ाया जा सकता है और जो एनवायरमेंटल पोल्यूशन है उसको कम किया जा सकता है।
ठीक है। Other, other parts of the diversification strategy have to be along with the lines of increasing the area under the fruits and vegetable. Maize के अलावा आप वहाँ पे फ्रूट वेजिटेबल्स की आ, का जो आइडिया है उसको भी अडेप्ट कर सकते हैं, उसमें भी ज़्यादा अच्छी प्रोडक्टिविटी हो रही है, ज़्यादा अच्छा इनकम हो रहा है, तो वो भी कर दिया जाए। ये सारा कुछ कहीं ना कहीं जो रिपोर्ट आई है उसमें भी बताया जा रहा है। And can the Punjab government and centre come together on this important issue? अब ये सबसे बड़ा सवाल है, क्या राज्य सरकार और सेंट्रल गवर्नमेंट एक साथ आएगी इस पूरे इशू पर? क्योंकि जिस तरीके से फूड सिक्योरिटी को प्रोवाइड करने के लिए सिक्सटीज़ सेवेंटीज़ में सरकार एक साथ आए थे और उन्होंने अच्छे से काम किया था, क्या एक बार फिर से वही चीज़ दोहराया जाएगा? क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है, इसकी नीड बहुत, बहुत ज़्यादा है, जिससे इनकम भी बढ़ जाएगा, प्रोटेक्शन भी हो जाएगा एनवायरनमेंट का, किसी का डिग्रेडेशन नहीं होगा, न्यूट्रिशियस फूड लोगों को मिलेगा, और जो क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर है, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है, उसकी तरफ आसानी से राज्य बढ़ सकेगा। तो इस पर आपको एक सवाल दिया गया है, आप ओवरऑल लिखेंगे, पंजाब हरियाणा को ही सिर्फ टारगेट करके नहीं बल्कि अदर स्टेट को भी। Some states in India can shine again with the nutritional security and climate friendly agriculture. Discuss. आपको इसमें बताना है, डिस्कस करना है कैसे कुछ राज्य हैं जो अपने यहाँ पर जो चैलेंजेस हैं उसको काउंटर कर सकते हैं। इसमें आप पंजाब हरियाणा जिसके ऊपर पूरा ये आर्टिकल था वो तो लिख ही सकते हैं, अदर भी जो अदर राज्य हैं, केरला, बिहार, वेस्ट बंगाल, जहाँ पर भी इनकम ज़्यादा नहीं हो पाया है उसके बारे में बात कर सकते हैं। अगला आर्टिकल डिस्कस करेंगे फास्टर ट्रैक टू ग्रोथ। देखिए ये जो आर्टिकल है हरदीप एस पुरी जी का आर्टिकल है, जैसे पर थ्री में इसको भी रखेंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमी में एक आपका टॉपिक है इंफ्रास्ट्रक्चर, अगर आप लोगों को सिलेबस याद है तो। तो इस, अ, पूरे आर्टिकल में चूंकि ये मिनिस्टर भी हैं खुद जिन्होंने आर्टिकल लिखा है, तो जाहिर तौर पर प्रो गवर्नमेंट ही ये बात करेंगे। लेकिन ये आर्टिकल हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि यहाँ से बहुत सारी योजनाओं का आपको रिवीजन मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें जो जो भी योजनाएं लिखी गई हैं उसको एक बार आपको, अगर आपको जानते हैं आप तो अच्छी बात है, नहीं तो एक बार उसको पढ़ लेना है, ठीक है। इस आर्टिकल में इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने बोला कि इतिहास गवाह है जब डेवलपमेंट की वजह से प्रोस्पेरिटी आती है, ये प्रूफ हुआ है। जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य, अशोका, इन सभी लोगों ने हाईवेज बनाया है ना, उत्तर पथ के नाम से जाना जाता था, थर्ड सेंचुरी बीसी की बात कर रहे हैं, आपने पढ़ा भी होगा हिस्ट्री में। शेरशाह सूरी ने एक्सपैंड किया था इसी नेटवर्क को, सिक्सटीन सेंचुरी में रिबिल्ड किया था इस एंशिएंट पाथ को, कॉमर्स को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है ना, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। उसके बाद ब्रिटिश की कॉलोनी आती है, ब्रिटिशर्स ने भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपैंड किया, हालांकि उनका उद्देश्य बिल्कुल अलग था, उन्होंने रेल सिस्टम को बनाया और, अ, उनका जो उद्देश्य था वो तो ये था कि यहाँ से सामान को इंग्लैंड तक पहुँचाया जा सके।
शिफ्ट किया जा सके। लेकिन उन्होंने भी इसके लिए क्या किया, उसके लिए रेल सिस्टम को यहाँ पर बिछाया, यानी कि डेवलपमेंट किया। तो जब भी जब भी डेवलपमेंट हुआ है तब तक इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटीज़ आती हैं। अब इन्होंने वहीं उल्टे हाथ अप, जो अपने अपोजिशन गवर्नमेंट है कांग्रेस की रूलिंग से उसको भी काफ़ी ज़्यादा लथाड़ा है, तो उसको हमें नहीं पढ़ना है। उन्होंने बताया कि कैसे जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तो वर्क इन प्रोग्रेस ही लिखा होता था, गो स्लो लिखा होता था। आपने देखा होगा ना जब भी कहीं पे कंस्ट्रक्शन हो रहा होता है रोड पर या भी मेट्रोज बन रही हैं दिल्ली में, तो वहाँ पर ऐसे बोर्ड्स लगे होते हैं, लिखा होता है work in progress, go slow. तो उसको थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि यही लिखा होता था। लेकिन जब से प्रधानमंत्री जी का जो कॉन्सेप्ट आया है गति शक्ति प्लान, याद रखिए गति शक्ति प्लान, ये एक बोल्ड स्टेप है जहाँ पर कि इन्होंने गो स्लो को गो फास्ट में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, मतलब कि डेवलपमेंट जो हुआ इतनी तेज़ी से हुआ। कैसे डेवलपमेंट्स हुए? जीएसटी ने पूरा टैक्सेशन सिस्टम को सिंप्लीफाई कर दिया। देखिए आपके दिमाग में ऑन द अदर हैंड इसके कुछ क्रिटिक पॉइंट्स भी आएंगे, तो उसको भी अपने दिमाग में रखना है, लेकिन जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं उसको भी हमें दिमाग में रखना है, because ultimately you have to write the answer. तो जीएसटी ने क्या किया, टैक्सेशन सिस्टम को आसान बना दिया। जन धन आधार मुद्रा, ये ऐसे जो कॉन्सेप्ट्स आए उन्होंने क्या किया, लोगों के लिए पैसे को लेना पैसे को देना काफ़ी आसान कर दिया। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र्स काफ़ी आसान हो गए बैंक अकाउंट्स में, है ना। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जिसके थ्रू पूरे भारत में गांव-गांव में सड़क का निर्माण कराया गया, आपने देखा होगा। तो सड़क के निर्माण से क्या होता है, सबसे पहले ट्रांसपोर्टेशन इजी हो जाता है, लोग अपने गांव से शहर तक बड़ी आसानी से चले जाते हैं नौकरी करने के लिए, या अपने छोटे से उद्योग को लेकर के शहर पहुंच जाते हैं, दिन भर कमा करके लाते हैं। तो उससे जो वहाँ का इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी है लोकल लेवल में वो बढ़ता है, टाइम की बचत होती है। उड़ान स्कीम गवर्नमेंट लेकर के आती है। जल मार्ग विकास, आपने देखा कई सारे वाटरवेज भारत में बनाए गए हैं। किसी को याद है फर्स्ट वाटरवेज कहाँ से कहाँ तक बनाए? प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा फर्स्ट वाटरवे कहाँ से कहाँ तक का है। इसके अलावा इंडस्ट्रियल और फ्रेट कॉरिडोर्स वगैरह का निर्माण किया गया। भारतमाला, सागरमाला प्रोजेक्ट जैसे इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट को भारत में किया गया, जिससे कि क्या हुआ, आसानी हो गई लोगों के लाइफ में, इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी से आएगी, डेवलपमेंट होगा। तो ऐसा ये कहना चाह रहे हैं। One nation one ration card का भी जो कॉन्सेप्ट है वो आ चुका है। जल्द ही ये आपका देखेंगे कि पूरे भारत में एक ही राशन कार्ड पर आप सामान ले पा रहे हैं जहाँ भी हैं। आयुष्मान भारत की स्कीम के बारे में सबको मालूम ही है कि इसमें जिस तरीके से लोगों को इंश्योरेंस दिया जा रहा है। फिर आत्मनिर्भर भारत मिशन को भी कोविड के दौरान लॉन्च किया मोदी जी ने।
और अल्टीमेटली वन बिलियन डोजेस को कंप्लीट किया है। इन्होंने उसी के ऊपर पूरा ये लिखा है कि एक करोड़ लोगों को, सॉरी, सौ करोड़ लोगों को जो वैक्सीन दे दिया गया, ये भारत में काफ़ी एक इनक्रेडिबल स्टेप माना जा सकता है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छी अच्छी इन्होंने बातें करी हैं। And the Indian logistics sectors already a two hundred billion dollar market is set to grow at ten percent C A G R. तो इनका मानना है कि एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म जो है वो तैयार हो चुका है, जिस पर हमें अभी आगे बढ़ने की आवश्यकता है। मॉडल रेडी है, है ना, मोदी जी की वजह से जो डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स हुए हैं उसने काफ़ी इजी किया है पूरे सिस्टम को। अब ये सारे जो फैक्ट्स हैं उसको आप लिख सकते हैं, you can write it on your answer writing. Logistics के ऊपर अगर आप कुछ डाटा देना चाहें तो वहाँ पे आपके काम आ सकता है। Gati Shakti national master plan will herald a new era of the infrastructure development. तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे जब भी आप बात करें तो वहाँ पर कोट कर सकते हैं प्रधानमंत्री जी के नेशनल जो गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान है उसको। ठीक है, तो अच्छी अच्छी बातें हैं, इसको मैंने आपको थोड़ा सा डिस्कस कर दिया। बाकी कुछ डाटा फैक्ट हाईलाइटेड है जिसको आप लिख सकते हैं अपने आंसर वगैरह में। अगला न्यूज़ है China passes a new land border law amid military stand off with India. यह आपके लास्ट पेज पर, वर्ल्ड वाले पेज पर होगा। देखिए इस न्यूज़ में क्या इंपॉर्टेंट है। पहले तो इंडिया चाइना का रिलेशन कुछ दिनों से, इवन कुछ सालों से, दो तीन सालों से बहुत सही नहीं चल रहा है। कभी स्टैंड ऑफ की कंडीशन बन जाती है, कभी जो एप्लीकेशन उसको बैन कर दिया जाता है, कभी सामानों पर रोक लगा दिया जाता है। तो यही सब चल रहा है। इसी बीच चाइना ने एक लॉ पास किया है अपने देश में, ठीक है, लेकिन उससे इंडिया को क्यों सोचने की आवश्यकता है, क्योंकि जो लॉ पास किया है चाइना ने वो अपने लैंड बॉर्डर के ऊपर पास किया है। ठीक है, तो लैंड बॉर्डर किसके साथ है चाइना का, तो उनमें से जो एक देश है वो भारत भी है। भारत, भूटान, इन सब के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करता है चाइना। तो चाइना ने क्या कहा है अपने इस लॉ में, उन्होंने कहा कि जनवरी एक से, अगले साल के जनवरी एक से वहाँ पर ये लॉ लागू हो जाएगा। The sovereignty and territorial integrity of the People's Republic of China are sacred and inviolable. तो इनका जो लैंड बॉर्डर है, जो इनकी सोवरेनिटी है, जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, वो अतुल्य है, सर्वमान्य है, और वहाँ पर कोई भी अगर बीच में आता है या इंक्रोच करने की कोशिश करता है तो दे विल टेक एक्शंस. तो इन्होंने खुले तौर पर ये चेतावनी दे दी है। इसकी वजह से ये न्यूज़ काफ़ी बड़ा बन गया है कि वहाँ पर जो कानून लाया गया है उससे क्या डायरेक्ट चैलेंज किया जा रहा है इंडिया को, है ना। तो उसके ऊपर इन्होंने बातचीत करी है। इस पर बहुत डिस्कशन आता रहेगा डिटेल में, उसका इस पर आर्टिकल भी आए, will discuss that also. आज के लिए इतना ही करते हैं। Thank you so much, और अपने सुझाव देते रहिए, कमेंट्स भी करते रहिए, आपको जो अच्छा लगता है, जो बुरा लगता है, you can write है। Thank you so much, keep studying.